Friends, welcome to my channel Eduphile. आज के इस वीडियो में हम लोग hartley oscillator के बारे में डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पे हम लोग इसके फुल कॉन्सेप्ट को working के साथ में, applications के साथ में, नोट्स के साथ में डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग oscillator के बेसिक्स को समझते हैं। oscillator एक ऐसा डिवाइस होता है जो पीरियोडिक सिग्नल प्रोड्यूस करता है, जो कि ऑक्सीलेट करता रहता है, कभी प्लस में कभी माइनस में, इस तरीके से ऑक्सीलेट करता है। तो ऐसे सिग्नल को अगर कोई डिवाइस प्रोड्यूस कर रहा है तो उसको हम oscillator कहते हैं। अब oscillator बनाने के लिए आपको क्या चाहिए? एक इंडक्टर चाहिए, एक कैपेसिटर चाहिए। यानी बेसिक, बेसिक oscillator अगर आपको बनाना है तो एक इंडक्टर और एक कैपेसिटर की जरूरत होती है। अब मान लेते हैं यहाँ पे हमने लगा दिया इन दोनों को, और कैपेसिटर जो है हमारा वो चार्ज है, मतलब यहाँ पे प्लस प्लस है, इस प्लेट पे माइनस माइनस है, चार्ज है। अब कैपेसिटर चार्ज है तो ये डिस्चार्ज होगा, मतलब इसके चार्ज क्या होंगे, डिस्चार्ज होंगे इस तरीके से। तो यहाँ पे करंट फ्लो होगी इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में क्या फ्लो होगी, करंट। और करंट के फ्लो होने से इस इंडक्टर में क्या जनरेट होगा, एक इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट होगा, मतलब धीरे धीरे इसके अंदर एनर्जी स्टोर्ड होगी। कौन सी एनर्जी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक। यहाँ पे ये डिस्चार्ज होता है तो देखिए यहाँ पे होता क्या है, यहाँ पे डिस्चार्ज हो रहा है तो क्या हो रहा है कि धीरे धीरे करंट बढ़ रही है, भाई धीरे धीरे करंट बढ़ रही है, चार्ज जा रहा है, तो फिर एक टाइम आएगा कि करंट हमारा घटना शुरू हो जाएगा, क्योंकि चार्ज खत्म हो रहा है तो करंट घटेगा, और फिर चार्ज जब यहाँ पूरा खत्म हो जाएगा तो जीरो हो जाएगा। फिर उसके बाद इंडक्टर जो होगा वो एक, अ, इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट होगा, इसमें अपोजिट डायरेक्शन में करंट फ्लो होगा, दैट मीन्स ये इस तरफ निगेटिव में। फिर ईएमएफ का भी एनर्जी खत्म हो जाएगा, ये चार्ज हो जाएगा, फिर से जब इसका एनर्जी खत्म होगा ये फिर से चार्ज हो जाएगा क्योंकि करंट इस तरफ जा रही है, फिर ये चार्ज हो जाएगा, फिर ये डिस्चार्ज होगा, मतलब इस तरीके से हमें लगातार ऐसा वेव मिलता रहेगा। इसी को हम कहते हैं oscillator, और ये जो प्रोसेस है इसको हम oscillation कहते हैं। अब यहाँ पे oscillation मुझे मिल रहा है कुछ इस तरीके से, इस तरीके से oscillation मिल रहा है, लेकिन ये एग्जैक्टली ऐसा oscillation हमें नहीं मिलता है, हमें ऐसा oscillation नहीं मिलता, हमें इस तरीके का oscillation मिलता है, मतलब टाइम के साथ में oscillation जो होता है वो खत्म होता रहता है। ऐसा क्यों होता है, इस तरीका क्यों नहीं मिलता है, इस तरीके का क्यों मिलता है? इस तरीके का मिलना चाहिए लेकिन नहीं मिलता है, क्योंकि सर्किट में कुछ एनर्जी लॉस हो जाती है, सर्किट में कुछ रेजिस्टेंस प्रेजेंट होते हैं, इंटरनल रेजिस्टेंस होता है डिवाइस का अपना, तो इस वजह से एनर्जी लॉस होती है, हमें इस तरीके का oscillation मिलता है। और हम कैसा चाहते हैं कि हमें इस तरीके का मिले, तो इस तरीके के oscillation को हमें अगर गेन करना है, इस तरीके का oscillation हमें चाहिए, तो उसी के लिए हमें नए तरीके के oscillator को बनाना पड़ेगा। मतलब जो एनर्जी का लॉस हो रहा है इस सर्किट में, लॉस होने की वजह से ही तो इस तरीके का oscillation मिल रहा है, उसको अगर हम दे दें कहीं से लगा के तो हमें इस तरीके का oscillation मिलेगा। तो इसी के लिए हार्टले एक साइंटिस्ट थे, इन्होंने 1915 में hartley oscillator बनाया, जो कि एक इलेक्ट्रॉनिक oscillator है, जो कि इंडक्टर और कैपेसिटर से ही मिलके बनता है, कोई अलग नहीं है। लेकिन इसमें हम क्या करते हैं, कुछ अलग से एनर्जी दे देते हैं कंपनसेट करने के लिए कि एनर्जी लॉस जो हो रहा है वो गेन हो जाए और हमें इस तरीके का मिले।
तो ये है हमारा hartley oscillator. अब समझते हैं इसको और ज़्यादा hartley oscillator को। तो hartley oscillator एक ट्यून्ड एलसी सर्किट होता है, is connected between the collector. अब यहाँ पे देखिए जो एनर्जी लॉस होता है उसको हम लोग देते हैं एक एम्पलीफायर के हेल्प से। किसके हेल्प से? एक एम्पलीफायर के हेल्प से। और एम्पलीफायर हमारा क्या होता है? एक ट्रांजिस्टर होता है। हमें मालूम है कि एम्पलीफायर जो होता है वो क्या होता है, ट्रांजिस्टर एक एम्पलीफायर होता है। अब ये देखिए, ये है हमारा, ये है हमारा टैंक सर्किट। अब इस तरह के सर्किट को हम टैंक सर्किट बोलते हैं या oscillator बोलते हैं। तो इसको हम टैंक सर्किट बोलेंगे। यहाँ पे हम दो इंडक्टर यूज़ करेंगे, एक इंडक्टर नहीं बल्कि कितने इंडक्टर यूज़ करेंगे, दो इंडक्टर। अब ये तो oscillator की तरह काम करेगा इतना पार्ट, तो यहाँ पे दो इंडक्टर को हम यूज़ करेंगे और एक कैपेसिटर को यूज़ करेंगे। तो ये तो आपको समझ में आता ही होगा कि यही हमारा, यहीं पे मतलब oscillation होता है इस तरीके से। अब यहाँ पे देखिए इसकी एनर्जी को लॉस, लॉस हो रहा है भाई, कुछ टाइम बाद में इसका जो सिग्नल होगा वो लॉस होता चला जाएगा, यानी हमें इस तरीके का मिलेगा। तो इस लॉस की भरपाई करने के लिए हम ये सारा सिस्टम दे रहे हैं, मतलब ये दे रहे हैं, ट्रांजिस्टर। ट्रांजिस्टर इसलिए दे रहे हैं क्योंकि क्या करें, ये सिग्नल को एम्पलीफाई कर दे, भाई इस तरह से सिग्नल मिलेगा, फिर से ये एम्पलीफाई करके फिर ज़्यादा एनर्जी को सप्लाई कर दे, ताकि हमें हमेशा इस तरीके का oscillation मिले। तो ये काम होता है बेसिक इसका hartley oscillator का, कि हमें सस्टेन्ड oscillation मिले, अनडैम्प्ड oscillation मिले इस तरीके का। अब मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगा कि आप barkhausen criteria वाली वीडियो जरूर देखिएगा इसको समझने के लिए। इससे पहले हम लोगों ने बनाया है oscillator और barkhausen criteria के ऊपर वीडियो। तो यहाँ तक आपको क्लियर है कि हम ये देंगे इसको। अब hartley oscillator को समझ लेते हैं थोड़ा सा यहाँ पे। तो hartley oscillator जो होता है वो इसमें हम क्या यूज़ करते हैं, ट्रांजिस्टर का यूज़ करते हैं कि जो हमारा जो लॉस हो रहा है एनर्जी में वो ये वापस गेन करा दे। तो अब देखिए यहाँ पे जो हमारा ट्रांजिस्टर होता है वो कनेक्टेड होता है इस सर्किट से, मतलब oscillator से। यहाँ पे कलेक्टर जो होता है इस साइड में कनेक्ट होता है और बेस जो होता है वो दूसरे साइड में कनेक्ट होता है। और एमीटर को हम लोग क्या करते हैं, दो इंडक्टर के सेंटर पे कनेक्ट कर देते हैं। तो इसको आप समझिए, पहले कलेक्टर को हम लोग यहाँ पे कनेक्ट कर देते हैं, बेस को हम लोग इस साइड में कनेक्ट कर देते हैं, और जो सेंटर में होता है उसमें हम एमीटर, भाई एमीटर बेस कलेक्टर यही तो होता है, आपको पता है ट्रांजिस्टर में, बीजेटी में, बाइपोलर जंक्शन, NPN PNP। तो यहाँ पे इसको हम इस तरीके से कनेक्ट कर रहे हैं, ये हमने समझा। अब समझते हैं और सारी चीज़ों को। तो देखिए यहाँ पे हमने कुछ रजिस्टर R1 R2 लिया है, मतलब यहाँ पे सप्लाई दे रहे हैं तो हम R1 और R2 के हेल्प से सप्लाई दे रहे हैं। क्यों दे रहे हैं? देखिए सप्लाई R1 और R2 के हेल्प से इसलिए दे रहे हैं क्योंकि R1 R2 एक वोल्टेज डिवाइडर का काम करता है। जब दो रजिस्टर इस तरीके से होते हैं तो ये वोल्टेज डिवाइडर का काम करते हैं, और वोल्टेज डिवाइडर जो होता है वो स्टेबल वोल्टेज की सप्लाई देता है ट्रांजिस्टर को, और हमें यहाँ पे स्टेबल वोल्टेज चाहिए। तो आपने समझा कि R1 R2 का यूज़ इसलिए किया गया है क्योंकि हम यहाँ पे स्टेबल वोल्टेज देना चाहते हैं, सप्लाई, स्टेबल सप्लाई देना चाहते हैं, तो ये हमने लिया। और यहाँ पे आरसी है, मतलब का ये हमारा जो है कलेक्टर रजिस्टर, यहाँ पे आरई जो है वो हमारा emitter रजिस्टर है, और emitter रजिस्टर्स को हम यहाँ पे ग्राउंड कर देते हैं इस तरीके से, मतलब सेंटर को भी हम क्या कर देते हैं यहाँ पे ग्राउंड कर देते हैं, प्लस और यहाँ पे ग्राउंड मतलब ज़ीरो वोल्ट। अब यहाँ पे हम लोग एमीटर पे क्या कर देते हैं, एक कैपेसिटर लगा देते हैं सीई।
सी जो है वो है बाईपास कैपेसिटर। सी क्या है? बाईपास कैपेसिटर। इसका काम क्या होता है? इसका काम ये होता है कि ये क्या करता है, एसी सिग्नल को बाईपास कर देता है। अगर ये नहीं होगा तो क्या होगा, वोल्टेज रिड्यूस हो जाएगा। अगर ये बाईपास नहीं करेगा तो वोल्टेज क्या होगा, रिड्यूस हो जाएगा। ये नहीं होगा, देखिए ये नहीं होगा, वोल्टेज रिड्यूस हो जाएगा, मतलब ये क्या करेगा, सारे तरीके के सिग्नल पास हो जाएंगे। सारे तरीके के सिग्नल पास होंगे तो क्या होगा, पावर लॉस हो जाएगा। पावर लॉस होगा, इसीलिए वोल्टेज रिड्यूस हो जाएगा। तो इसीलिए हम लोग इसको लगाते हैं सी को, बाईपास कैपेसिटर को। और यहाँ पे ये आपने समझा। फिर उसके बाद में ये सी इन और सी आउट क्या है? सी इन और सी आउट जो है ये हमारा इनपुट कैपेसिटर है या आउटपुट कैपेसिटर है। इनपुट का मतलब ये होता है, इनपुट कैपेसिटर जो है इसको हम डी कपलिंग बोलते हैं, इसको भी डी कपलिंग कैपेसिटर। ये डी कपलिंग कैपेसिटर क्या होता है? डी कपलिंग कैपेसिटर ऐसा कैपेसिटर होता है जो क्या करता है, ब्लॉक करता है डीसी सिग्नल्स को। डीसी सिग्नल्स को ब्लॉक करता है, एसी सिग्नल्स को अलाउ करता है। किस लिए? कि पावर लॉस ना हो। यहाँ पे पावर लॉस को ही मिनिमाइज करना है, इसीलिए हम ये सारी फालतू की चीज़ें लगा रहे हैं। फालतू की चीज़ें नहीं, मतलब इंपॉर्टेंट चीज़ें हम कहेंगे। ये सारी जो रजिस्टर वगैरह है या कैपेसिटर है, ये सारी चीज़ें लगा रहे हैं। तो हम केवल ट्रांजिस्टर लगा के क्या कर देते हैं, गेन ना करा देते हैं, इसको गेन ना करा देते, आसानी से हो जाता। लेकिन इन सारी चीज़ों को हम लगा रहे हैं, इन सारी चीज़ों को इसीलिए लगाया जा रहा है, क्यों? क्योंकि हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए पावर लॉस नहीं चाहिए, पावर लॉस नहीं चाहिए, हमें अनडैम्प्ड oscillation चाहिए, इसीलिए हम इन सारी चीज़ों को लगा रहे हैं। तो सी इन और सी आउट जो है वो डी कपलिंग कैपेसिटर है, जो क्या करते हैं, एसी सिग्नल को अलाउ करते हैं पास करने के लिए और डीसी सिग्नल को ब्लॉक करते हैं, ब्लॉक करते हैं, इसीलिए पावर लॉस नहीं होता है। क्लियर है? अब हम लोग समझते हैं इसके working को अच्छे से। तो इतना आई होप आपको क्लियर होगा कि कैसा कैसा construction होता है, construction क्लियर ही होगा। अब समझते हैं इसके working को और ये होता क्या है, इसको समझते हैं। तो Hartley oscillator tuned LC circuit होता है। एलसी सर्किट तो होता ही है, हमें पता है कि इंडक्टर और कैपेसिटर होता है। यहाँ पे between the collector and base of a transistor, जो एलसी सर्किट होता है वो कि-, किसके बीच में कनेक्ट होता है, कलेक्टर के और बेस के बीच में कनेक्ट होता है। और एमीटर जो होता है, एमीटर जो होता है वो सेंटर में कनेक्ट होता है। यहाँ पे मैंने आपको बता दिया है already. As far as the oscillatory voltage is connected, the emitter is connected to a tapping point on the tuned circuit coil. यहाँ पे टैपिंग पॉइंट द, और ये, ये क्या होते हैं, ग्राउंड होते हैं। The feedback part of the tuned LC circuit is taken from the center tap of the inductor. ये मैं आपको बता चुका हूँ, फीडबैक पार्ट को इस तरीके से लिया जाता है। इवन टू सेपरेट कॉइल, यहाँ पे दो सेपरेट कॉइल लीजिए या इन्हीं के सेंटर के बीच में आपसे ले सकते हैं, दो कुछ भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने सेपरेट कॉइल लिया है दोनों इस तरीके से। और यहाँ पे इसके पैरेलल में एक कैपेसिटर होता है जो कि वेरिएबल कैपेसिटर होता है। यहाँ पे वेरिएबल कैपेसिटर है तो इसलिए हम यहाँ पे एरो लगा देते हैं कि ये चेंज हो सकता है इसकी value. In the circuit diagram R one R two को हमने पोटेंशियल डिवाइडर की तरह यूज़ किया, वोल्टेज डिवाइडर जिसको आप कह सकते हैं, जो कि ट्रांजिस्टर को एक वोल्टेज डिवाइडर का काम करता है हमें स्टेबल वोल्टेज सप्लाई करने के लिए, stable voltage.
आर ई जो होता है एमिटर रेजिस्टर होता है, जिसका जो, जिसका काम होता है कि थर्मल स्टेबिलिटी दे ट्रांजिस्टर को। सी एमिटर बाईपास कैपेसिटर होता है जो क्या करता है, बाईपास करता है एम्पलीफाइड एसी सिग्नल को। इफ अगर ये नहीं होगा तो क्या होगा भाई, वोल्टेज ड्रॉप हो जाएगा आर ई के अक्रॉस, जो कि हम नहीं चाहते हैं। तो ये आप याद रखिएगा, अगर हमारा बाईपास कैपेसिटर नहीं होगा तो ये सारे सिग्नल को अलाउ कर देगा, तो वोल्टेज क्या होगा, ड्रॉप हो जाएगा आर ई के अक्रॉस। तो इसलिए ये ज़रूरी है। अब यहाँ पे सी इन जो होता है वो इनपुट डी कपलिंग कैपेसिटर होता है और सी आउट जो होता है वो आउटपुट डी कपलिंग कैपेसिटर होता है। सी इन इनपुट और C out output decoupling capacitor होता है। डी कपलिंग कैपेसिटर मैंने आपको बताया जो क्या करता है भाई, इसका काम होता है कि एसी सिग्नल को पास कराना, डीसी सिग्नल को ब्लॉक करना। अगर ये नहीं ब्लॉक करेगा तो क्या होगा, पावर लॉस होगा सर्किट में। पावर लॉस होगा तो हमें ऑसिलेशन में दिक्कतें आएंगी, तो इसीलिए ये ज़रूरी है। तो ये क्लियर है। यहाँ पे आगे लिखा हुआ भी है, यहाँ इसके बाद में जो नोट्स है वो आपको लिखा हुआ है। Task of a DC decoupling is to prevent DC voltage from reaching the stage. ये डीसी वोल्टेज को प्रिवेंट करता है और एसी वोल्टेज को अलाउ करता है, तो ये काम है इसका। ये यहाँ तक समझ में आया। अब आगे समझते हैं। देखिए यहाँ पे जब हम पावर सप्लाई देंगे वीसीसी, जब हम पावर सप्लाई देंगे, अच्छा इसको अगर आप देखें तो ये एक तरीके से common emitter amplifier है। ये क्या है, common emitter amplifier. आपने पढ़ा होगा common emitter amplifier. भाई इसको अगर हम हटा दें तो ये एक तरीके से common emitter amplifier. Common emitter amplifier जो होता है जिसमें क्या होता है, एमीटर जो होता है वो इनपुट और आउटपुट दोनों में कॉमन होता है, इसलिए इसको common emitter amplifier कहते हैं। आप समझते हैं इसको कि ये common emitter amplifier तो है ही है, और ये हमारा hartley oscillator भी है। अगर हम इसमें सर्किट को जोड़ दें, ये एलसी सर्किट को, तो ये hartley oscillator बन जाएगा। तो यहाँ पे देखिए जब हम पावर सप्लाई को ऑन करते हैं तो क्या होता है, ट्रांजिस्टर करंट को अलाउ करता है पास करने के लिए, तो करंट फ्लो होगा तो क्या होगा, हमारा कैपेसिटर जो होगा यहाँ पे सी वन, ये क्या होगा, चार्ज होगा। तो जब हमारा कैपेसिटर चार्ज होगा तो ये क्या होगा, कैपेसिटर जब चार्ज होगा यानी कि प्लस प्लस आ जाएगा, माइनस माइनस आ जाएगा, तो चार्ज होगा तो क्या होगा, इस इंडक्टर पे क्या होगा, करंट फ्लो होगा। करंट फ्लो होगा तो इंडक्टर में एक इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट होगा, ईएमएफ जनरेट होगा जो कि इसके अपोजिट में फ्लो होगा, और इसके ईएमएफ की वजह से इसमें भी ईएमएफ जनरेट होगा, क्योंकि आपने पढ़ा है म्यूचुअल इंडक्टेंस। म्यूचुअल इंडक्टेंस का कॉन्सेप्ट पढ़ा है कि भाई एक अगर कॉइल में करंट फ्लो हो रहा है तो इसमें अगर चेंजेस हो रहा है मैग्नेटिक फील्ड का तो इसमें भी करंट फ्लो होगा। ये हम लोग म्यूचुअल इंडक्शन पढ़ चुके हैं नाइन टेंथ में, बहुत ही बेसिक चीज़ें हैं। तो इसमें करंट फ्लो हो रहा है तो इसमें भी आ जाएगा इंड्यूस्ड ईएमएफ की, लेकिन इसका जो डायरेक्शन होगा वो अपोजिट होगा इसके, क्योंकि इंड्यूस्ड ईएमएफ में आपने जान, आप जानते हैं कि डायरेक्शन अगर होता है तो इसके अपोजिट ही होता है, तो ये चीज़ याद रखिएगा। तो ये चीज़ यहाँ तक हम समझ चुके हैं। तो जब हम पावर सप्लाई को ऑन करेंगे तो क्या होगा, कलेक्टर करंट इंक्रीज होगा, कलेक्टर करंट इंक्रीज होगा, जिससे क्या होगा, कैपेसिटर सी वन चार्ज होगा। कैपेसिटर सी वन जब फुली चार्ज हो जाएगा तो ये डिस्चार्ज होगा कॉइल एल वन से। ये हम समझ चुके हैं, आपको बता चुके हैं यहाँ पे। This charging and discharging create a series of damped oscillation. भाई जब ये चार्ज होगा, डिस्चार्ज होगा, चार्ज होगा, डिस्चार्ज होगा, तो हमें क्या मिलेगा, हमें क्या मिलेगा, वेव नहीं मिलेगा। एक बार चार्ज होगा फिर डिस्चार्ज, तो ऐसे ऐसे हमें वेव मिलेगा, और यही हमें चाहिए यहाँ पे, यही हमें यहाँ पे चाहिए।
द अब यहाँ पे देखिए, this charging discharging creates a series of damped oscillation in the tank circuit and it is the key. The oscillation produce in the tank circuit is coupled to the base of Q1। जो भी oscillation प्रोड्यूस हो रहा है वो क्या हो जाएगा, कपल्ड हो जाएगा बेस Q1 पे। मतलब भाई क्या होता है, क्या होता क्या है, होता इस तरीके से है कि देखिए ये हमारा एम्पलीफायर है, मतलब ये ट्रांजिस्टर का पार्ट है, तो यहाँ से जब सिग्नल जाता है फिर यहाँ पे हम क्या करते हैं, फीडबैक, फीडबैक मतलब हमारा जो टैंक सर्किट होता है, फीडबैक का मतलब क्या होता है, टैंक सर्किट। ये, ये जो टैंक सर्किट है ये फीडबैक का काम करता है। तो यहाँ से फिर हम कुछ सप्लाई लेते हैं, फिर ऐसे मतलब ये प्रोसेस ऐसे ऐसे रिपीट करता है, तभी तो oscillation होता है। ये हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो यहीं पे देखते हैं, अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे हमने समझा था कि oscillation जो टैंक सर्किट में प्रोड्यूस होता है यहाँ पे इस सर्किट में, वो क्या हो जाता है, वो कपल्ड हो जाता है। मतलब फिर से हम दे देते हैं इसको बेस पे, कहाँ पे दे देते हैं, बेस पे, ट्रांजिस्टर के बेस पे। और ये जो होता है वो एम्पलीफाइड फॉर्म में अपीयर होता है across the collector and emitter of the transistor. तो ये एम्पलीफाइड फॉर्म में हमें दिखता है कलेक्टर और एमिटर में, एम्पलीफाइड फॉर्म में जो हम इसको देते हैं तो ये वीक रहता है, फिर ये स्ट्रॉन्ग सिग्नल हमें मिलता है, क्योंकि ट्रांजिस्टर का काम ही है कि वीक सिग्नल को लेके स्ट्रॉन्ग सिग्नल में देना। फिर ये देगा, ऐसे ऐसे बार बार ये प्रोसेस रिपीट होगा और हमें एक तरीके से सस्टेन oscillation मिलेगा। अब आगे समझते हैं आगे, the output voltage of the transistor यानी voltage across collector emitter, collector और एमीटर के अक्रॉस का जो वोल्टेज होगा वो क्या होता है, आउटपुट होता है, ये हम जानते हैं क्योंकि will be in phase with the voltage across L one. देखिए इसके अक्रॉस जो वोल्टेज होगा, इसके अक्रॉस जो वोल्टेज होगा वो एल वन के फेस में होगा, क्योंकि एल वन जो है वो भी हमारा प्लस से कनेक्ट है और यहाँ पे देखिए ये ग्राउंड से कनेक्ट है, तो एल वन जो है जैसे ये कनेक्ट है वैसे ये भी कनेक्ट है। तो अगर इसका वोल्टेज इस तरीके से होगा तो इसका वोल्टेज भी एल वन के अक्रॉस भी इस तरीके से होगा, यानी दोनों फेस में होंगे। कैसे होंगे, दोनों फेस में होंगे, दोनों सेम फेस में होंगे। Will be in phase with the voltage across inductor. Since the junction of two inductor is grounded. अब देखिए इन इंडक्टर का जंक्शन जो है ग्राउंडेड है, तो क्या होगा यहाँ पे देखिए, यहाँ यहाँ पे प्लस है हायर पोटेंशियल, यहाँ पे माइनस लोअर पोटेंशियल, मतलब ग्राउंड है तो लोअर मान सकते हैं, फिर यहाँ माइनस है तो यहाँ प्लस होगा। तो अब देखिए यहाँ प्लस माइनस यहाँ प्लस, तो क्या होगा इसका जो यहाँ पे जो होगा वो सिग्नल जो होगा वो अपोजिट होगा, इस तरीके से होगा, सिग्नल जो होगा वो अपोजिट होगा, यानी आउट ऑफ द फेस होगा। क्या होगा, out of the phase. Since the junction of two inductor is grounded, the voltage across L2 will be out of the phase. 180 degree क्या होगा, out of the phase होगा। The voltage across L2 is actually fed back to the Q1. अब यही जो L2 के अक्रॉस जो वोल्टेज है इसी को हम L दे देते हैं यहाँ पे ट्रांजिस्टर को। तो इससे क्या होता है कि जो हमारा लूप में जो टोटल जो हमारा शिफ्ट आता है वो कितने का आता है, 180 एंड 180, तो कितने का आ जाता है, 360। और ये एक ज़रूरी कंडीशन होता है oscillation के लिए। तो किसी भी लूप में अगर 360 या फिर 0 डिग्री का, या फिर भाई अगर हम इसको 2 पाई कह दें या 2 पाई इस तरीके से अगर आता है तो हम उसको कहते हैं कि यहाँ पे क्या होगा, सस्टेन oscillation होगा। तो ये ज़रूरी कंडीशन है।
तो इस तरीके से होता है। From this we can see that the voltage feedback voltage is 180 degree out of the phase to the transistor and also the transistor itself will create another 180 degree phase. So total phase difference कितना हो जाएगा, 360 का, जो कि इंपॉर्टेंट होता है oscillation के लिए। तो यहाँ तक हम लोग समझ चुके हैं अच्छे से। अब देखिए फ्रीक्वेंसी कैसे हम डिटरमाइन करेंगे कि इस oscillation की फ्रीक्वेंसी क्या होगी। तो फ्रीक्वेंसी होता है one by two pi under root L C. यहाँ पे एल को हम एल टी कह देंगे क्योंकि दो दो इंडक्टर लगा हुआ है, और इस एल टी को हम लोग लिख सकते हैं L one plus L two plus two M, मतलब एल वन इसका होगा, एल टू इसका होगा और टू एम जो है म्यूचुअल इंडक्टेंस हो रहा है, क्योंकि इसमें क्या हो रहा है म्यूचुअल इंडक्टेंस, तो इसीलिए यहाँ पे टू एम आ जाएगा। तो ये है हमारा इक्वेशन फ्रीक्वेंसी का, यहाँ पे आप आसानी से देख सकते हैं इसको। अब हम बात करते हैं इसके advantage की और disadvantage की। इसका advantage और disadvantage क्या है? तो इसका advantage ये है कि हम इसमें क्या कर सकते हैं, इसके फ्रीक्वेंसी को वेरी कर सकते हैं, जिससे हमें वेरिएबल कैपेसिटर और इंडक्टर मिलेगा। मतलब कैपेसिटर को चेंज करके या फिर इंडक्टर को चेंज कर हम इसके फ्रीक्वेंसी को चेंज कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पे देखिए कैपेसिटर को चेंज कर सकते हैं, इंडक्टर को पास में ला सकते हैं, दूर ले जा सकते हैं, जिससे फ्रीक्वेंसी हम चेंज कर सकते हैं। लेस नंबर ऑफ कंपोनेंट जरूरत होती है, मतलब कुछ हम इंडक्टर और कैपेसिटर के हेल्प से ही हम इसको ऑपरेट कर सकते हैं। एम्पलीट्यूड जो होता है आउटपुट का वो रिमेन होता है constant over a fix frequency range. अब इसके disadvantage की बात करें तो ये लो फ्रीक्वेंसी oscillator नहीं है, ये हाई frequency oscillator है। अगर इसको लो फ्रीक्वेंसी बनाना चाहते हैं तो इंडक्टर को काफ़ी बड़ा करना पड़ेगा, इन सारी चीज़ों को बड़ा करना पड़ेगा, तो इससे क्या होगा, ये हैवी हो जाएगा। तो ये एक disadvantage है कि ये लो frequency oscillator नहीं है। और इसमें कुछ डिस्टॉर्शन भी प्रेजेंट होते हैं कि कुछ में कुछ कुछ डिस्टॉर्शन होता है। इसके एप्लीकेशन की बात करें तो ये हम साइन वेव जनरेट करने के लिए यूज़ करते हैं भाई, पीरियोडिक सिग्नल जो कि हम जानते हैं, डिजायर्ड फ्रीक्वेंसी की, अपने मन की फ्रीक्वेंसी के। इसको हम लोग लोकल oscillator की तरह यूज़ करते हैं रेडियो रिसीवर में, और इसको रेडियो frequency oscillator की तरह भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो ये है इसके applications. तो I hope ये वीडियो आपको अच्छे से क्लियर होगा। इस तरीके से हमारा hartley oscillator काम करता है। इस वीडियो में इतना रखते हैं। वीडियो देखने के लिए thank you, thank you so much.